हेलो एब्रिबन आज हम सिखेंगे हिंदी बालबार्ती सात्विक अक्षा का दूसरा पार्ट यह देखिए कि यहां पर लिखा है हिंदी बालबार्ती अभी हम लोग सेकेंड लेसन में जाते हैं यह देखिए यहां पर यहरा गुन गुनाते रहो इस पार्ट में हम लोग यानि की कवी ने बताया है एक पोयम बताई है इनकी कवी के नाम है जगदी संद्रो तीवारी ठीके तो आपको यह जो है पोयम अच्छे से पढ़ना है उसका मेनिंग समझना है नेग्स पेज पर हम लोग जाते हैं नेख्ट पेज पर भी जो है वो उसका सेकेंड पेरग्राफ है ठीके तो वह आपको करना है यानि पढ़ना है और यहां पर फर्स्ट परग्राफ में मतलब आपको प्लेश नमबर दू में आपको क्या बताई गया सुनो तो जरा सुनो तो जरा मैं आपको क्या करना है किसी अन्य भाषा की प्रभाती सुनो और कक्षा में सभी नहीं सुनाओ ठीके तो यह आपको करने की जरुरत नहीं है और उसके पहले हम लोग देख सकते हैं जो गुंगुनाते रहो के जो लेखक है जगदिश कि उनका यहां पर जन्मा और अचनाय परीचाय वो दिया गया है तो आपको यह अच्छे से पढ़ना है नेक्स्ट पेज पर हम लोग जाएंगे पेज नंबर चार पर और पेज नंबर तीन पर यहां पर उपर देख सकते हो आप लोग शुरुवात में ही अध्यन कोशल कविता का पुनहा स्मरान करते हुए आशय पर आधारी टिपनी बनाओ तो इसमें हमें टिपनी बनाना है जैसे कि फर्स्ट क्या है रचाईता है सेकेंडे कविता का विश्य और थर्ड जो है वो मूल मूल भाव है ठीक है नेक्स्ट पीच पर जाएंगे तो फर्स्ट मैं क् आतने सीखना है समझा है जैसे शब्द वाटु का यान क्या जैसे कोई भी होगे हो इस कविता में आए हैं तो इसे यहाँ पर लिखा रहता है न Teresa जर्ड बाटी का जैसे कि फर्स्ट कै आ से तो उसका जो मतलब में मीनिंग ell वह लिखा है आशा भौर को हम लोग सुबा कहते हैं ठीक है तो यह हमारा हो गया नेक्स्ट अमलोग देखेंगे विचार मन्थन विचार मन्थन यानि कि क्या मदुर्वचन सो क्रोध नसाई ठीक है तो यह आप लोग अपने नोडबुक में लिख भी सकते हो शब्दवाटी का तो आपको लिखना है मैंने समझा भी आपको लोग लिख सकते हो खोजबीन नेक्स्ट अमलोग देखेंगे यह रहा खोजबीन खोजबीन यानि कि नीचे हम लोग पढ़ते भारती समविधान में लेखित मौलिक अधिकार ग्याद करो तो यह हमें धूनना है उससे समझ के पढ़ना है तो नीचे यहां पर लिखा है कि इतिहास और नागरिक शास्त्रों सात्वी कक्षा प्रेस्ट नंबर 73 प्रेस्ट नंबर यानि कि पेज नंबर उसे हम लोग इंग्लिस में कहेंगे तो पेज नंबर और 73 पेज सब्सक्राइस नंबर 8 को निक्ल। ना आउर उसमें मोख पैज पढ़ना है ये नेक्स्ट लोग देखेंगे बताओ तो तो सही इसमें हमें क्या करना है नेमनीर सब्सक्राइब को तो एसे भी हम आसाम हे लिए वल्ले फोन यूज ना करें मुबाइल को यूज ना करें इसका उब्योग करें अपल लोग मों कहते हैं अरा में माफ़ी मांड़ा तो प्रति यूज कर सकते हैं मुझे समा कर दो यह लोग लग सकते हैं फोर्ट मारा क्या है नमस्ते वह कोई बोलते हैं जैसे कि कोई मिलते हैं तो से इंग्लिश में तो गूर्द मॉल्2 कहेंगे और लोक नमस्ते भी कहतें दिखेंगे वाचन जगत से उसमें क्या दिखाएगा आपको किसी शफल व्यक्ति की आत्मकता का अंच पड़ो और कक्षा में सुनाओ परिचाई प्रेड़क प्रसंग सीख आप लोग यह नेट से गूगल से भी सर्च मारके लिख सकते हो ठीक है नेक्स रम लोग देखेंगे मेरी कलम से यह रहा मेरी कलम से इसमें के लिखा है भोर होते ही होने वाल यानिकी आप देखो यहां पर भी बताया गया है दोर यानिकी सुबह होते ही होते ही तो अंधाकाल होते ही प्राताकाल का हुछिक लजब शब्लू अपको अपने सब्टों में लिखना है और सक स्चिति कैसी रहती है? आपको प्रुप और फ़ोरत है मारा बच्छों के विवहार मैंने आपको पहले भी बता लेता है पे कि हम लोग रिस्पक्त से बात करते हैं फिर हमारा बात करने का तरीका कैसा होता ने επιर और बिभार करती वह आपको लिखना है सो इमद्ध्हान नेक्स्ट है किसी अपठित पाठ्यांश शूत्रे षुत लेखन एवां सुद्धbn लेकन करो आपस में जांचो यह जांचो है वो यहां पर लिखा हुआ है आपस में जांचो तो यह जो है वो डिसकस करना है तो आपको लिखने की जरुवरत नहीं है नेक्स आम लोग देखेंगे कवीता के अधार पर गीत के गीत गुन गुनाने के अवसर लिखो तो इसमें आप लोग यहां पर हमारे पास चार अप्शन है क्या क्या लिख सकते हैं आप लोग देखो मैं आपको अभी बताती हूं तो मैंने वैसे लिखा है यह तो मैं वही आपके साथ शेयर करती हूं तो यह देखो यह पर फर्स्ट मैं आपको बताय गया है कवीता के अधार पर बोर के गीत गुन गुनाने के अवसर लिखो यह वाला ओके यह जो निंचे का है वह आपको नहीं लिखना है ठीक है तो आप इसका स्क्रीन शोट ले लिजिए ओके अब नेक्स्ट आम लोग देखेंगे तो यह देखें हमारा जो है वो सदेव ध्यान में रखो यह वाला जो है वह आप लोग लिख सकते हो दुख के बाद सुकाता है यह रियलिटी है नेक्स्ट हमारा भाशा की और नीचे द विनम्रता असफलता तो यह देखें मैं आपको बताती हूं अभी तो इसका आप स्क्रीन शोट ले लिजिए यह देखें बाशा की और नीचे दिये गए शब्दों में से मूल शब्द यह वही क्वेस्टन है तो यह इसका आप स्क्रीन शोट ले लिजिए तो यह जो है यह सब्द है यह मूल सब्द है यह उपसर गई यह प्रत्य है तो जो टेक्स्ट बुक में है वही इसमें मैंने लिखा है इसका आप स्क्रेंशॉट ले लिजे तो आज का जो हमारे लेसन है लेसन नमबर टू वो कंप्लीट हो चुका है तो आज के लिए इतना ही थेंक यू